नमस्कार में संतोष अगरवान टी टेस्टर टी बिजनिस डेपर और विजनिस कंसेटेंट अभी जो टाइम चन रही है रेनी सीजन की वह सबसे ज्यादा डिफिकन्ट वाली टाइम चन रही है आपको मैं ऐसे समझाऊगा कि जब फ्रेश आम आते हैं या सेव आती है कोई भी फ्रूट आता है यदि फ्रेश रहता है तो उसमें चाटने में बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है लेकिन जब आपके आम सड जाते हैं या सेव सड जाती है कोई भी फ्रूट सड जाते हैं डाउन क्वालिटी हो जाती है उसमें से अच्छी क्वालिटी को चाटना ब नए मार्केट के अंधर में एक यह ट्रेंड आता है कि भाई ने जितनी ज़्यादा रिट गरती है उससे ज़्यादा क्वालिटी गर जाती है, अब उस धोनों चीजों के अंधर होता है कि जो अच्छे ब्रांड हैं जिन्हों ने अपना ब्रांड को स्टेबन कर रख है मार्केट में अच्छा बिजनेस कर रहे हैं वो अपनी क्वालिटी को मेंटेन करके रखते हैं क्योंकि फर्स्ट फ्लस और सेकेंड फ्लस आके जाता है उसका स्टोरेज रखते हैं लेक इनका धंदा मार्च मेने में स्टार्ट होता है और नोनेज नहीं रहती है चाहिकी तो उनका जाके सितंबर के अंदर में नेर अबाउट क्लोस जैसा ही हो जाता है या बहुत सारे कस्टमर उनके छोड़ जाते हैं रीजन यह रहता है कि वो आणिविज बार बार अपने सप्नाय को तो एक करते हैं और यूज करता है। उनको यह मतलब नहीं है कि अपका दंदा पास होगा कि फेल होगा क्योंकि उनको अपना दंदा चलाने से मतलब है और पिर बाल में क्या होता है जो जो नया बंदा रहता है उसको स्वारचन करने पिर नहीं आती हैलिमिटेड तो खरीटा निद का बाता है तो उसके जो market stand किया हुआ है, set किया हुआ है, वहाँ पे वो supply करता है और कम quantity का मान वो supply करता है उसी rate में, जिस rate में पहने दे रहा था तो जो भी आदमी comparison करता है, वो ये करता है, जब आदमी खरीटता है, तो वो price को देखता है लेकिन जब यूज करता है, तो क्वानिटी को देखता है, तो जब वो comparison करता है कि पहने की चाय के क्वानिटी और अभी की चाय के क्वानिटी में जमीन आस्मान का अंतर आ गया है तो धीरे-धीरे उनका क्या होता है, कि customer छुटने लग जाते है या कोई भी जैसे वियापारिय हो यह बोलने लग जाता है, अभी तो चाय है, हम बाद में देंगे या आपकी चाय के क्वानिटी के अंदर में बेटर क्वानिटी पहने जैसे नहीं आ रही है तो धीरे-धीरे-धीरे करते हुए क्या होता है, कि intimately सितंबर अक्टूबर तक जाते-जाते उनका धंदा बंद जैसा ही हो जाता है फिर वो खोशते हैं कि कहां से बेटर क्वानिटी मिलेगी, कहां से बेटर क्वानिटी मिलेगी और नास्ट में जाके जब आपके नॉंबर-दिसंबर के अंदर सारे गार्डेन बंद हो जाते हैं तो उनका धंदा और भी ज़्यादा कुलोज हो जाता है, क्योंकि जो अच्छे ब्रांट वाले रहते हैं अच्छी क्वानिटी प्रोवाइड करने वाले होते हैं वो मार्केड का प्राइकर जो अच्छी क्वानिटी का प्रोडेक्ट है वो खरीद के अपनी यहां इस्टोर रखते हैं आज मेरे पास में फिर से जैसे बिकरम की एक चाय आई है इतनी अच्छी क्वानिटी मेंटेन कर रखिये इतनी हार्डनेस है जो की आपको मार्केड के इसाब से आज यह जितनी भी मेरे पास में चाय आई है महाराष्ट से जैसे बिकरम की आई है और जैसे यह दूसरी वाले चाय है सोना गाच्छी यह चाय की भी क्वानिटी काफी अच्छी है नो डाउट कहीं भी कोई कमजोर चाय नहीं है क्योंकि सोनागाच्छी भी गोरकपूर के ओस साईड में राजास्तान में चानती है लिए बिना आप चाय के उसरों सउसिट होते है हो भी नहीं सकते हैं उसके अंदर क्योंकि पहले से एक से एक महारती बेठे हुई हैं और यदि बार-बार में यदि आप अपने सपनायर को यदि ये प्रेसर देते हो कि रेट कमती हो गई है आप भी कमते करो तो कहीं न कहीं उसके अंदर में ये दिक्कत आएगी आपको कि वो आपको quality नीचे की great का थोड़ा सपनाई कर देगा या फिर देदेगा या फिर भाई ठीक है इनको समझ में नहीं आ रहा है तो कम quantity का या मना कर देगा कि मेरे पास में कम rate के चाहे नहीं है और जब आप कम rate के चाहिए का या कम quality के चाहिए का यदि माद देते हो बजार में तो आपका business ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा तो अपनी quality के बारे में सतर करेए quality better way में maintain करके ही दीजिए बजार का आपका बजार ही बताएगा आपको कि आपके बजार में क्या चलेगा और कोई भी नहीं बताएगा rate को maintain करते हुए अपनी margin को maintain करते हुए धंदे को आगे बढ़ाएं ये without margin के धंदा नहीं होता है आपको ये वीडियो यदि बेटर लगा हो आपके कोई question हो comment box में जरूर से दीजिए चैनल को subscribe जरूर करिए दूसरे भाईयों को share करिए जो भी चाय का धंदा करना चाहते हैं और आपको हमारी कोई भी बातों में यदि कुछ पॉजिटिवनेश रखती है तो आप प्लीज इसको थम से नाइक का बटन दबाएं और आप अपने ब्यापार में सतर्क रहें और quality को maintain करते हुए आगे बढ़िए यही सारी सुपकामना मेरी आपके साथ में है थैंकियो भ झाल